दोस्तो आज तक आपने कई तरह के जानवर देखे होंगे लेकिन आज मैं आपको कुछ ऐसे जानवरों के बारे में बताने जा रहा हूँ जिनने देखने के लिए नसीब लगता है जो दुनिया के सबसे चोटे जानवर है इनका साइज इतना चोटा होता है कि जिनने आप जिनने आम तरह पर जो कच्षुए आपने देखे होंगे वो साइज में काफी बड़े होते हैं पर फेडलो पर टोल्टो इसका आकार आम कच्षुए से काफी चोटा होता है जैसा कि आप स्कृन पर देखी सकते हैं कि ये कितना चोटा है ये कच्षुए साूथ अफरिका के जंगलों में पाए जाते हैं इनकी लंबाई 3 इंज तक होती है और इनका वजन 80-100 ग्राम तक होता है दोस्तों दुनिया में लगबग 300 प्रकार की उक्टोपस पाए जाते हैं और उनी में से एक उक्टोपस है जिने उलफी नाम से जाना जाता है जो की दुनिया का सबसे चोटा उक्टोपस है इस उक्टोपस की पेरों की लंबाई 1.5 cm तक होती है इस उक्टोपस को 1913 में खोजा गया था इसका वजन कबल एक ग्राम का होता है ये उक्टोपस ठाइलेंड के बीचेस में पाए जाते हैं नमबर 3 कमेलियन दोस्तो जहां आम गिर्गिट का आकार काफी बड़ा होता है वहीं इस गिर्गिट का आकार काफी चोटा होता ये गिर्गिट की परजाती का सबसे चोटा गिर्गिट है दोस्तो आप तो जानते ही होंगे कि गिर्गिट माहोल के हिसाब से अपने रंग को बदल लेते हैं परंतु ये चोटी आकार के होने के कारण दुनिया इनसे अंजान थी परंतु साइंटिस्टों ने इन्हें साल 2000 में मेडगास करके जंगलों में खोज निकाला इनकी लंबाई 3 सेंटिमीटर की होती है ये इतने चोटे होते हैं कि पैंसिल या मेस्टिक के आख चार इंच की होती है जिनकी बजे से इन्हें दुनिया का सबसे चोटा साप कहा जाता है ये साप बिलकुल भी जहरिले नहीं होते ये साप कीट पत्वंगों को खाकर अपना पेट भरते हैं नमबर फाइब बंबल भी बेट दोस्तों इन्हें दुनिया का सबसे चोटा तक होती है ये भी बाकी चमगादरों की तरह पेर या गुफाओं में रहना पसंद करते हैं